नमस्कार। प्रोफेशनल लाइफ और पर्सनल लाइफ दोनों में बैलेंस होना जरूरी है। एट नाउ टाइम, इस प्रेजेंट समय में दोनों में बैलेंस होना जरूरी है। ये दोनों आपके जैसे कोई गाड़ी चलती है ना, गाड़ी के पहिए होते हैं, दो पहिए, उस पहिए के समान है ये दोनों। अगर एक भी डिस्टर्ब हुआ ना तो आपकी लाइफ डिस्टर्ब हो जाएगी। और बहुत से जने कहते हैं सर प्रोफेशनल लाइफ और पर्सनल लाइफ में बैलेंस नहीं रहता। बहुत से लोग क्या कहते हैं, प्रोफेशनल लाइफ में पर्सनल लाइफ घुसा देते हैं, पर्सनल लाइफ में प्रोफेशनल लाइफ घुसा देते हैं, और बस फिर दिमाग में टेंस पैदा रहता है। और बात भी सही है, वो चीज अपनी जगह, प्रोफेशनल लाइफ अपनी जगह पे है और पर्सनल लाइफ अपनी जगह पे है। दोनों को आपको मेंटेन करना होगा और दोनों को व्यवस्थित रूप से चलाना होगा, तब तो आप सही रास्ते पे जाओगे। लेकिन अगर दोनों में से एक चीज आपकी डिस्टर्ब रही तो समझ लेना कि आपका मानसिक संतुलन बिगड़ सकता है। इन दोनों को तो आपको व्यवस्थित रखना होगा। अब बहुत से जने कहते हैं, सर क्या करें, आज के टाइम में इतना बड़ा टेंस है, बिजनेस में टेंस है, कोई जॉब कर रहे तो वहाँ टेंस है, और कोई अलग वर्क कर रहे तो वहाँ टेंस है, और परिवार में तो अलग टेंस, टेंस है ही है। परिवार में इंसान तरह तरह की मुश्किलें आती हैं, फैमिली से हो गई, समाज से हो गई, रिश्तेदारों से हो, हो गई, वहाँ से और अलग ही टेंस पैदा होता है। फिर इधर आएंगे, बिजनेस में टेंस पैदा होगा, कहीं जॉब कर रहे हैं तो बॉस का टेंस पैदा होगा, और कहीं कुछ भी कर रहे हैं तो वहाँ टेंस पैदा होगा। अब इंसान करे तो बेचारा क्या करे, दोनों तरफ टेंस पैदा करने वाली चीजें हैं। और आप कहते हैं कि दोनों को बैलेंस करके चलो, कैसे, हाउ? कभी-कभी तो जब दोनों लाइफ मिक्स हो जाती है ना, तब बड़ा बखेड़ा शुरू हो जाता है। परिवार में लड़ाई हो जाती है, ऑफिस में लड़ाई हो जाती है, जब दोनों मिक्स हो जाते हैं, प्रोफेशनल लाइफ और पर्सनल लाइफ। इन दोनों को तो आपको बैलेंस करके चलना पड़ेगा, तभी आप हैप्पी रह पाओगे, तभी आप कुछ प्रोडक्टिविटी वर्क कर पाओगे, कुछ आप अच्छा कार्य कर पाओगे और उस अच्छे कार्य से अच्छा रिजल्ट दे पाओगे, अगर दोनों को आपने बैलेंस कर लिया तो। Otherwise you can't do nothing in your personal life, in your professional life, you are a zero. तो सबसे पहले आप यह करें कि अपना शेड्यूल तय करें, अपने फैमिली को समय तय करें कि अपने फैमिली को समय किस वक्त देना, अपने ऑफिस में समय किस वक्त देना है, अगर आप बिजनेस कर रहे हो तो बिजनेस को किस वक्त समय देना है। शेड्यूल तो आपको फिक्स, फिक्स करना होगा। आपको पता ही नहीं है, आप इधर भी दौड़ रहे हो और आप फैमिली में भी दौड़ रहे हो और आप बस दौड़ रहे हो, आपका वर्क तो हो ही नहीं रहा है। नहीं, आपको एक टाइमिंग फिक्स करना होगा कि मैं मेरे पर्सनल लाइफ में मेरे को ये समय देना है, मेरी फैमिली के लिए, मेरे बच्चों के लिए, मेरी पत्नी के लिए, मेरे माँ बाप के लिए ये समय देना है मेरे को। फिर दूसरा आपको ये फिक्स करना होगा कि मुझे जो मेरी प्रोफेशनल लाइफ है, जो मेरी बिजनेस लाइफ है, जहाँ मैं जॉब करता हूँ, मुझे ये समय देना होगा, मुझे वहाँ पे ये कार्य होगा, करना होगा और मुझे यहाँ पे टारगेट अचीव करना होगा, तो, तो सब कुछ ठीक रहेगा। अदरवाइज क्या है, अदरवाइज आप इधर भी दौड़ोगे, इधर भी दौड़ोगे और आपका वर्क तय समय पर नहीं होए, हो पाएगा। इसलिए शेड्यूल फिक्स करें कि आपको कुछ और क्या करना, कुछ समय के लिए ब्रेक ले। हो सकता है कि आप चारों तरफ से पजल्ड हो गए हो, आप पर्सनल लाइफ से पजल्ड हो गए हो, आप प्रोफेशनल लाइफ से पजल्ड हो गए, तो हो सकता है आपने थोड़े थोड़े टाइम के लिए अपने हेल्थ के लिए, अपने शरीर के लिए थोड़ा ब्रेक ले, थोड़ा एक रिलैक्स फील करें कि हाँ यार, और एक रिलैक्स माइंड से सोचे कि यार कि मुझे अपनी प्रोफेशनल लाइफ कैसे चलानी है, अपनी पर्सनल लाइफ कैसे चलानी है। तो हो सकता है उसके लिए आप 10 दिन 15 दिन का ब्रेक लें, आराम से शांति से रिलैक्स माइंड से सोचे और फिर वापस अपने काम पे जाए। थर्ड, किसी की मदद ले। अगर आपको लगता है कि यार आप प्रोफेशनल लाइफ मैनेज नहीं कर पा रहे हो, आप पर्सनल लाइफ मैनेज नहीं कर रहे हो, आपको टाइम मतलब नहीं मिल रहा है, आपका हेक्टिक शेड्यूल हो गया, तो हो सकता है आप अपने परिवार की मदद ले सकते हैं, आप अपने मम्मी पापा को बता सकते हैं, आप अपनी वाइफ को बता सकते हैं। हो सकता है वो आपकी जो पर्सनल लाइफ है उसमें आपकी थोड़ी बहुत मदद कर ले, या हो सकता है आपकी प्रोफेशनल लाइफ में भी मदद कर ले। किसी की मदद करने, मदद लेने से आपका काम इजी हो जाएगा और आप एक सही ढंग से प्रोफेशनल लाइफ चला पाओगे और पर्सनल लाइफ चला पाओगे। अगर आप प्रोफेशनल लाइफ और अगर आप पर्सनल लाइफ ने दोनों को मिक्स कर दिया ना, तो आपकी लाइफ स्पॉइल हो सकती है और आपका माइंड सेट बिगड़ सकता है। इसलिए इन दोनों में हमेशा बैलेंस बनाकर चलना।